आज हम लोग पढ़ेंगे, है ना, Genetics में, है ना, मेंडल्स लॉ हम लोग देख लिए थे। आज हम लोग पढ़ेंगे, है ना, इंटरएक्शन ऑफ जीन्स, है ना। क्या अर्थ होगा इसका? Reciprocal action of genes. दूसरा हो जाएगा म्यूचुअल एक्शन ऑफ जीन्स, एक दूसरे के ऊपर एक्शन, है ना, एक जीन दूसरे के ऊपर एक्शन करेगा, है ना, उसको हम लोग कहेंगे इंटरेक्शन ऑफ, इंटरएक्शन, दो जीन के बीच का एक्शन, इंटरेक्शन ऑफ जीन कहा जाएगा। ठीक है, यहाँ तक, है ना, क्योंकि अभी तक हम लोग देखे हैं वो 7 पेयर जो कैरेक्टर हम लोग देखे थे उसमें हम लोग देखे हैं कि डोमिनेंट कैरेक्टर रिसेसिव कैरेक्टर से क्रॉस कराया जाएगा तो फर्स्ट जनरेशन में डोमिनेंट कैरेक्टर आ जाएगा। टॉल को रेड से, टॉल को ड्वार्फ से कराया हम लोग टॉल आ गया, रेड को व्हाइट से कराएगा तो रेड आ जाएगा। लेकिन आज जो है ना ऐसा नहीं होने जा रहा है, ठीक है ना। ठीक से इसको हम लोग देखें, है ना। तो इसका जो है ना पहला टाइप है Incomplete Dominance, Incomplete Dominance, है ना। इन this type, इस प्रकार के में, ठीक है ना, नाइदर कोई नहीं, neither of the parents are dominant, कोई भी पेरेंट डोमिनेंट नहीं होगा, है ना। बट लेकिन इंटरमीडिएट फॉर्म्स are expressed, बीच का रूप निकल आएगा, है ना, इन F1 generation, F1 generation में बीच का फॉर्म आ जाएगा, है ना। फिर लिखो आफ्टर सेल्फिंग। सेल्फिंग के बाद इन F2 generation, है ना, F2 generation 1:2:1, in F2 generation 1:2:1 organisms are found in 1:2:1 ratio both in phenotype and genotype। दोनों का रेशियो एक ही होगा। हम लोग देखे थे कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस में 3:1 का रेशियो फिनोटाइपिक रेशियो, 1:2:1 का रेशियो जीनोटाइपिक रेशियो, लेकिन यहाँ F2 generation में है ना, यहाँ पर रेशियो जो है ना वो दोनों रेशियो वही होगा, ठीक है ना। इसका एग्जाम्पल हम लोग देखें, स्नैप ड्रैगन प्लांट, इसको डॉग प्लांट भी कहा जाता है, है ना, बोटानिकल नाम है इसका, है ना, एंटीराइनम मेजस, है ना। इसमें क्या हम लोग देखेंगे, इसमें क्या एक और लिखने दीजिए, ये एक हो गया है ना, दूसरा हो गया है ना मिराबिलिस जलापा, जलापा प्लांट है ना, इसका नाम है 4 o'clock plant. इस दोनों में हम लोग क्या देखेंगे, है ना, रेड को रेड फ्लावर, रेड फ्लावर व्हाइट फ्लावर को क्रॉस कराएंगे हम लोग, रेड फ्लावर वाले प्लांट को व्हाइट फ्लावर से, है ना। फर्स्ट जनरेशन में जो है ना वो पिंक फ्लावर ना तो रेड होगा और ना तो व्हाइट होगा, पिंक फ्लावर प्राप्त हो जाएगा हम लोग को, ठीक है ना। तीसरा एग्जाम्पल देखिए, एंडुलेशियन फाउल, है ना। इसमें हम लोग क्या करेंगे, ब्लैक फाउल को जब हम लोग व्हाइट फाउल से क्रॉस कराएंगे, है ना, तो देखेंगे ब्लू फाउल हम लोगों को प्राप्त होगा, ठीक है। तो चलिए जरा इसको हम लोग क्रॉस करा कर देखें, ठीक है। यहाँ तक ना तो देखिए ना ब्लैक आया ना व्हाइट आया, ब्लू आ गया, ना तो रेड आया ना व्हाइट आया, पिंक आ गया, है ना। यहाँ पर हम लोग देखें, कोई भी मिराबिलिस जलापा ले लें, दोनों तो एक ही एग्जाम्पल है, है ना। सपोज कीजिए कि स्नैप ड्रैगन प्लांट का हम लोग क्रॉस करा रहे हैं, ठीक है ना। क्या होना चाहिए इसमें, रेड फ्लावर को हम लोग क्रॉस करा दिए व्हाइट फ्लावर से, ठीक है ना। इसका जीनोटाइप होगा RR, इसका जीनोटाइप होगा RR, है ना। गैमेट बनेगा आर, गैमेट बनेगा आर, F1 generation हो जाएगा, है ना। ये हो गया F1 generation, ये हो जाएगा F1 generation. ये F1 generation में पिंक फ्लावर वाला प्लांट हम लोगों को मिल जाएगा, ठीक है ना। इसका जब हम लोग सेल्फिंग कराएंगे, है ना, सेल्फिंग, है ना, इसका गैमेट बनेगा RR, इसका गैमेट बनेगा आर और आर, है ना। इसको जब हम लोग Board पर रखेंगे, है ना, R R R R, ठीक है ना, आर आर रेड हो गया, पिंक पिंक, और ये हो जाएगा व्हाइट, ठीक है ना। क्या देखें हम लोग, आर आर रेड एक हो गया, आर आर पिंक दो हो गया, वाइट एक हो गया। तो इस तरह 1:2:1, ये फिनोटाइपिक रेशियो भी है एंड जीनोटाइपिक, दोनों रेशियो इसका यही है, ठीक है ना। एक देख लिए हम लोग, दूसरा जरा देखा जाए, है ना, वो है, इसको आप लोग उतार लीजिएगा इसे, एंडुलेशियन फाउल का, है ना, दोनों का तो वही हो जाएगा, दो का तीसरे का हम लोग देखें अब एंडुलेशियन फाउल। एंडुलेशियन फाउल में हम लोग देखेंगे, है ना, ठीक है। इसमें देखेंगे हम लोग एक ब्लैक फाउल है और दूसरा व्हाइट फाउल है, ठीक है ना। इसका जीनोटाइप हो जाएगा बी बी, इसका जीनोटाइप हो जाएगा बी, गैमेट बनेगा बी, गैमेट बनेगा बी, है ना। और इस तरह फर्स्ट जनरेशन में, है ना, ये हो जाएगा ब्लू फाउल, है ना, ये हो जाएगा F1 generation. याद है ना, ये F2 generation है, है ना, हम लोग कहीं लिखना भूल जाते हैं। ये F2 generation, दूसरा जनरेशन, फाइलियल जनरेशन, है ना। अगर इसको हम लोग फिर सेल्फिंग करावें, ठीक है ना, ठीक है ना। इसका गैमेट बनेगा बी बी, वही पहले वाली बात है ना। तो क्लास में रहता है तो ऐसे ही कह दिया जाता है, अपना वर्कआउट करो, निकालो। यहाँ तो सब निकाल निकाल कर दिखाना रहता है, इसमें क्या है, है ना। ये हो जाएगा बी बी ब्लैक हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा और वाइट हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा B B black, B B blue और ये बी वाइट, है ना। तो यहाँ भी 1:2:1 phenotypic and genotypic ratio दोनों एक ही होगा, ठीक है। तो इस तरह हम लोग ये इनकम्प्लीट देख लिया हम लोग। एक और इसमें इम्पोर्टेंट बात है ना, इनकम्प्लीट इनहेरिटेंस जो है ना, आप लोग देख रहे हैं कि इसको हम लोग इंटरमीडिएट इनहेरिटेंस भी कहते हैं। बीच का निकल आया इंटरमीडिएट इनहेरिटेंस। इसका दूसरा नाम भी है, है ना, ब्लेंडिंग इनहेरिटेंस। ब्लेंड माना होता है फ्यूज कर जाना, दोनों मिलाकर तीसरा, जैसे एक रंग व्हाइट और रेड को क्रॉस कराए, या हम लोग पेंट कराते हैं तो डाल देते हैं, दूसरा रंग आ जाता है। ब्लेंडिंग, मिक्स करना, ब्लेंडिंग इनहेरिटेंस भी इसका नाम है, इनहेरिटेंस भी इसका नाम है, ठीक है ना। ये रहा इंटरमीडिएट, ये पहला हो गया ये, है ना, Incomplete Dominance का। Incomplete Dominance मतलब कि कोई भी डोमिनेंट नहीं, ठीक है ना। एक और है अभी Codominance हम लोग देखेंगे, है ना। तो ठीक है, इसको हमको मिटाना पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए हम मिटाते हैं इसको।
है ना। अब है एक और जिसका नाम है को का मतलब समान हो जाएगा, Codominance, समान रूप से डोमिनेंस, है ना। इन this type, है ना, both the parents are equally dominant, समान रूप से डोमिनेंट हो जाएंगे, ठीक है ना। ठीक है, ठीक है इतना, है ना। तो इसका एग्जाम्पल जो है ना एनसीईआरटी वाला पहले देख लीजिए, है ना, वो दिया है ब्लड ग्रुप, ठीक है ना। तो ब्लड ग्रुप के बारे में इसके बाद हम जो वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना, वो सिर्फ ब्लड ग्रुप पढ़ाने के बाद ही बनाएंगे, है ना। ब्लड पढ़ाएंगे, ब्लड ग्रुप पढ़ाएंगे, क्योंकि हमको मल्टीपल एल्ली पढ़ना है, उसमें भी ब्लड ग्रुप मिलेगा, है ना, और अच्छा खासा क्वेश्चन उसे रहता है, है ना, मल्टीपल एल्ली में। तो अभी जान लीजिए कि ब्लड ग्रुप जो होता है ना, वो ए टाइप होता है, बी टाइप होता है, ए बी और ओ टाइप होता है, है ना। तो हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो अभी हम लोग ए और बी पर ध्यान दें। Actually blood group A, B और ओ टाइप होता ही है, ए बी नहीं होता है, वो तो बाद में बन गया है, ठीक है ना। तो blood group is controlled by gene I, I द्वारा कंट्रोल होता है। आई क्या है हम उसमें सब दिखाएंगे, ठीक है ना। और इस तरह अगर कोई पर्सन है, है ना, ब्लड ग्रुप ए और ब्लड ग्रुप बी, है ना, तो इसका जीनोटाइप जब हम लोग लिखेंगे, है ना, वो हो जाएगा ए ए बी और बी, है ना। गैमिट बनेगा ए बी, और फर्स्ट जनरेशन में देखिए आ गया ए बी ब्लड ग्रुप, है ना। Blood group ए और बी, ठीक है ना। ये F1 generation हो गया, F2 generation निकालने की ज़रूरत नहीं है, है ना, क्योंकि मनुष्य में सेल्फिंग होता ही नहीं है, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि दोनों समान रूप से डोमिनेंट हो गए, ए भी हो गया और बी भी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर पेरेंट्स जो है ना समान रूप से डोमिनेंट हो जाते हैं, ठीक है, इतनी बात। अब एक और चीज़ देखा जाए, है ना, एक दूसरा एग्जाम्पल भी इसका देखा जाए। अब दूसरा देखें हम लोग जो एनसीईआरटी में नहीं है, है ना, इसलिए उसकी चर्चा उसमें नहीं करना है, है ना, लेकिन ये एनसीईआरटी में नहीं है, है ना, वो है कैटल। ये जो कैटल है, जनरली आप लोग मार्केट में देखे होइएगा, कैटल गाय वगैरह घूमती रहती है ना, तो उसमें देखिएगा ये कोई सपोज कीजिए रेड कलर का कैटल है और कोई वाइट कलर का कैटल है, है ना। इसको भी आप आर आर लिखिए और इसका भी जीनोटाइप निकालिए आर आर, है ना। गैमिट बनेगा आर, गैमिट बनेगा आर, और इस तरह F1 generation हो जाएगा, है ना। इसको हम लोग कहेंगे रोन कलर। रोन कलर क्या होगा, ये हो गया F1 generation. रोन कलर मतलब कि patches of red and white side by side. जो स्किन का कलर होगा, जो हेयर का कलर होगा उसका, है ना, कहीं रेड होगा कहीं व्हाइट होगा, रेड और व्हाइट साइड बाय साइड हो जाएंगे। तो मतलब कि उसके स्किन पर रेड का भी पैच आ गया और व्हाइट का भी हो गया। क्या हो जाएगा, ये Codominance हो जाएगा, दोनों डोमिनेंट हो गया, है ना। अगर इसका हम लोग फिर सेल्फिंग कराते हैं, ठीक है ना, तो गैमिट इसका हो जाएगा आर आर, इसका भी गैमिट हो जाएगा आर आर, है ना। और इस तरह F2 generation निकालना होगा, है ना, तो ये हो जाएगा आर आर, ठीक है, ये हो गया रेड, ये हो गया रोन रोन, और ये हो जाएगा ये हो जाएगा वाइट, है ना, वाइट नहीं वाइट है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या देखते हैं, रेड 1, ये हो जाएगा रेड कलर, रोन कलर, और ये हो जाएगा वाइट। यहाँ भी आपको क्या मिल रहा है, 1:2:1 ratio both in phenotype and genotype. Phenotype और जीनोटाइप दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, 1:2:1 हो गया। ये रहा complete incomplete dominance and codominance, है ना। अब हम लोगों को इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे कॉज ऑफ डोमिनेंस, है ना। तो हम लोग फिर अगला वीडियो में हम लोग देख रहे हैं, है ना, कॉज ऑफ डोमिनेंस, किस कारण डोमिनेंस होता है।